इलेक्ट्रिकल की वीडियोस हिंदी में देखने के लिए आप सब्सक्राइब करें electrical dost को और प्रेस करें आगे इस बेल आइकन को।
नमस्कार दोस्तों, electrical dost में मैं aayush आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं जो इस, इस इसके अंदर जो आज वीडियो बनाऊंगा वो पावर फैक्टर के ऊपर बनाऊंगा, ठीक है। और पावर फैक्टर क्या होता है, इसके circuit क्या होता है और इसके जो resistive, inductive और capacitive जो जो लोड होता है उनको एग्जाम्पल के साथ पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। और दोस्तों ये जो मैं बना रहा हूँ ये मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के साथ और थोड़ा थ्योरिकल नॉलेज के साथ दोनों के साथ मिक्स करके बताऊंगा, तो ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। और दोस्तों ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करूँगा और बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में और क्लियर कट आपको समझाऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले पावर फैक्टर है। पावर फैक्टर को दोस्तों हम कोस फाई लिखते हैं, ठीक है, कोस फाई। दोस्तों क्या होता है, हमारी जो भी मोटर्स है या फिर कुछ भी है तो उसका क्या पावर फैक्टर हमारा कम होता है, जीरो पॉइंट एट होता है, जीरो पॉइंट एट फाइव होता है, नाइन होता है, ठीक है, ऐसा होता है। तो मतलब उसका पावर फैक्टर कम है, ठीक है, तो उसको लिखता हूँ कोस फाई, ठीक है। कोस फाई जो होता है हमारा, उसकी जो जो हमारा जो फॉर्मूला होता है निकालने का वो होता है हमारा के डब्ल्यू अपन के वी है, ठीक है, के डब्ल्यू अपन के वी है। इसका मतलब क्या है, ट्रू पावर। ट्रू पावर मतलब हमारी जो real power जो है, ठीक है, real power upon apparent power मतलब आभासी पावर, जो हम हमको लगता है कि हमने ये पावर ली है और हमने कितनी पावर यूज करी है, वो उनका होता है। इसको आप इस अभी छोड़ दीजिए, इसको आप अभी छोड़ दीजिए, अभी आप circuit के ऊपर आइए, circuit समझ जाएंगे तो आप ये सब क्लियर हो जाएगा, आपका कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। दोस्तों क्या होता है, हमारे पास तीन तरह के circuit होते हैं, ठीक है। circuit हमेशा हमारे तीन टाइप्स के होते हैं। आपको कोई भी पूछे कि circuit कितने टाइप्स के होते हैं तो तीन टाइप के होते हैं। एक होता है resistive, inductive और capacitive, ठीक है। थोड़ा थ्योरिकल नॉलेज रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों, कैपेसिटर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले एक resistive circuit होता है। दोस्तों resistive circuit होता है, आपको दोस्तों इतना तो पता ही है कि हमारी जो एसी साइकिल है, एसी जो है circuit, एसी जो भी है, तो एसी के अंदर क्या होता है हमारा ऐसे चलती है साइकिल, फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी होती है। तो क्या होता है दोस्तों इसमें क्या हम, हम सोचते हैं कि ऐसे चल रही है, तो क्या होता है दोस्तों ये दोनों चीज़ चलती है इसमें साथ साथ, ऐसे वोल्टेज भी चलता है और हमारा करंट भी चलता है, ठीक है, वोल्टेज भी चलता है और करंट भी चलता है। तो दोस्तों हमारा जो पावर फैक्टर क्या होता है, पावर फैक्टर क्या होता है, पावर फैक्टर होता है जैसे हमारा जो वोल्टेज है ना, जैसे वोल्टेज की ये फ्रीक्वेंसी है, तो जो करंट की जो फ्रीक्वेंसी है ना वो भी अगर इसके साथ चलेगी तो हमारा पावर फैक्टर सही होगा। क्या पता वोल्टेज की यहीं चल रही है और करंट की थोड़ी पीछे रह गई, करंट की थोड़ी आगे रह गई, ठीक है, वो सब नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो किस किस circuit में कैसा होता है वो मैं आपको बताऊँ। दोस्तों सबसे पहले resistive circuit के एग्जाम्पल ले लेते हैं। resistive circuit में ये सब एग्जाम्पल आते हैं, जैसे हमारे लाइट बल्ब हो गए, हमारे, हमारे जो प्रेस हो गई, और हमारे, हमारे यानी जो भी चीज़ें, हीटर हो गया, जो भी हमारी जो चीज़ें यानी जल रही है, यानी जल रही है, जल रही है यानी गर्म हो गए, शॉर्ट होके एक तरह के जैसे जल रही है, वो लाल हो रही है, तो वो सब चीज़ें क्या resistive circuit में आ जाती है, ठीक है, resistive लोड हो जाता है वो, ठीक है। और inductive लोड जो हो गया वो हमारा मोटर्स हो गई, जो हमारे जो मोटर्स हो गए, जिसमें भी कोयल लगी हुई है अंदर, ठीक है, कोयल लग रही है, जैसे हमारी मोटर्स हो गई, मोटर में कोयल लग रही है और फिर बाद में मैग्नेट के थ्रू मैग्नेट बन रहा है, इलेक्ट्रिकल मैग्नेट, और फिर बाद में हमारी मोटर रोटेट हो रही है। कैपेसिटिव circuit जो हमारे कैपेसिटर होते हैं, तो दोस्तों इनके बारे में एक बार थोड़ा समझ लो, ये क्या करते हैं, कैसे प्रॉब्लम करते हैं हमारे लिए। तो देखो रजिस्टिव circuit का हमेशा पावर फैक्टर क्या होता है, एक होता है। क्यों होता है? यानी हमारा यूनिटी पावर फैक्टर होता है, उसमें कोई पावर फैक्टर हमारा खराब नहीं होता। अगर हमारे पास सारे रजिस्टिव लोड लगेंगे तो हमारा पावर फैक्टर बहुत ही गुड रहेगा और हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। हमारा यानी हमारे पास हमेशा रजिस्टिव circuit रहेंगे तो हमारे सारे रजिस्टिव circuit रहेंगे तो हमारा पावर फैक्टर बहुत ही अच्छा रहेगा। तो दोस्तों क्या होता है, हमारा जो ये देखो ये फ्रिक्वें ये ये फ्रिक्वेंसी की वेव फॉर्म है, ठीक है, फ्रिक्वेंसी वोल्टेज और उसकी। तो दोस्तों क्या होता है, प्लस भी जाता है माइनस भी जाता है। तो दोस्तों अगर ये वोल्टेज है ना, तो हमारे जो रजिस्टिव में है ना, रजिस्टिव में हमारा वोल्टेज और करंट दोनों समय के साथ बिल्कुल सही समय पे ये यहाँ पे जीरो डिग्री पे आता है और यहाँ पे जीरो डिग्री पे आता है, फिर यहाँ पे वापस हाई पे जाते हैं और वापस जीरो डिग्री पे। रजिस्टिव circuit में वोल्टेज और करंट, वोल्टेज और आई, वोल्टेज और आई, एक आई की ये देखो ये बना रखी है मैंने हरी कलर की आई की बना रखी है और रेड कलर की वोल्टेज की बना रखी है। तो ये दोनों जो ये दोनों जो साइकिल है ना, ये साइकिल साथ में स्टार्ट होती है और साइकिल साथ में ही बंद होती है, तो ये रजिस्टिव लोड कहलाता है। पर जो हमारा जो हमारा जो इंडक्टिव लोड है, इंडक्टिव लोड दोस्तों मैंने जो इंडक्टिव circuit का जैसा आपको एग्जांपल बताई दिया, मोटर्स हो गई या फिर जो भी कोयल है हमारे पास, वो सब इंडक्टिव circuit में आता है, ठीक, inductive इंडक्टिव लोड कहलाता है। तो दोस्तों इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर हमारी जो करंट होती है ना, करंट और वोल्टेज, देखो हमारी वोल्टेज स्टार्ट हो रही है और यहाँ से करंट स्टार्ट हो रही है, ठीक है। करंट की वेव फॉर्म है ग्रीन वाली और ये जो रेड वाली वोल्टेज की, तो करंट की वेव फॉर्म हमारी लेट स्टार्ट हो रही है, आपको दिख रहा है जैसे करंट हमारा let start हो रहा है उठना। तो, तो क्या साइकिल हमारी जो होता है ना दोस्तों, इन दोनों का जो बीच में डिफरेंस बन गया, ठीक है, तो ये स्टार्ट लेट हो रहा है तो एंड भी इसका वोल्टेज का जो है वो वोल्टेज का पहले ही हो गया और करंट का फिर बाद में हो रहा है, तो पहले स्टार्ट हो रही है वोल्टेज यानी पहले ही निकल रही है, ठीक है। वोल्टेज की जो वेवफॉर्म है वो हमेशा आगे चल रही है और करंट की हमेशा पीछे चल रही है इंडक्टिव लोड के अंदर, ठीक है। इंडक्टिव लोड में हमेशा करंट की वेवफॉर्म हमारे साथ करंट की वेवफॉर्म पीछे चलती है, तो वो बोलते हैं उसको लैगिंग पावर फैक्टर, ठीक है। लैग होता है हमारा जो करंट है ना, करंट लैग होता है वोल्टेज से, तो इसको बोलते हैं लैग, लैग होना, पीछे रहना मतलब लैग होना। और जो कैपेसिटिव है ना, कैपेसिटिव के अंदर क्या होता है, कैपेसिटिव के अंदर हमारा जो करंट है ना, करंट लैग आगे लीड करता है, यानी लीड मतलब आगे चलता है। ये देखो ये लीड कर रहा है, देखो ये यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, पर ये जो है ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, मतलब ये इस जगह पहुंच चुका है पहले, ये इसके इस जगह है अभी, फिर बाद में ये यहाँ से यहाँ पे जा रहा है। तो दोस्तों ये खत्म हो रहा है यहाँ पे, वोल्टेज यहाँ पे खत्म हो रहा है, पर ये जो है ये पहले खत्म हो रहा है, यानी करंट जो है, करंट जो हमेशा लीड करेगा। तो इसमें क्या होता है, अब देखो दोस्तों इंडक्टिव लोड के अंदर हमेशा यानी ये फर्क हो जाता है, जैसे ये है, ये एक वोल्टेज है, ठीक है, और ठीक है, और ये करंट है, ठीक है, ये करंट थोड़ी पीछे मान लो, ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं, हम कैपेसिटिव लोड लगाते हैं ना, कैपेसिटिव देखो इंडक्टिव लोड के अंदर हमेशा हमारी करंट जो है, करंट पीछे रह जाती है, ठीक है, करंट पीछे रह जाती है, तो हम थोड़ा कैपेसिटिव लोड लगाते हैं, इंडक्टिव लोड के साथ में थोड़ा कैपेसिटिव लोड लगाते हैं तो हम करंट को वापस से साथ में लेते हैं और फिर बाद में ये जो वेव फॉर्म है ना, ये बिल्कुल ऐसी वेव फॉर्म बनाने की कोशिश करते हैं। कैसी? ऐसी वेव फॉर्म बनाने की कोशिश करते हैं। तो वापस से हम ऐसी वेव फॉर्म बनाते हैं, क्या जोड़ के? कैपेसिटर जोड़ के। तो अगर वो हमारा बराबर जुड़ता है कैपेसिटर तो हमारा वापस से पावर फैक्टर इंक्रीज होता है वन जीरो पॉइंट नाइन नाइन हम वो करते हैं सेट। तो दोस्तों ये कितना, कितना कैपेसिटर लगाना चाहिए और कितना क्या हमको लोड कनेक्ट करना चाहिए कैपेसिटर का, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है कि हम कितने, कितना खराब पावर फैक्टर है और कितना कैपेसिटर लगा, तो उस पर आई करके बताएं दोस्तों, उस पर आप क्लिक कर लो और कितनी मोटर पे कितने कैपेसिटर लगाना चाहिए, कितने kvar का लगाना चाहिए, तो वो आपको वहाँ पे आइडिया मिल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी बताई हुई जानकारी अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी। दोस्तों अगर अच्छी है तो आप प्लीज़ मेरे को बताइएगा और आगे आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों पावर फैक्टर अगर क्लियर होता है आपका तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो और बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों आज को, आज के वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, धन्यवाद।